सो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। गेस आप लोग बहुत अच्छे होंगे और कोरोना का वक्त चल रहा है और जैसे हमने कहा भी था कि हम लोग एक तरीके से वीडियो के सीरीज़ फॉर्मेट में, I mean video series format में एस के बारे में बातें करेंगे और थोड़ी अपनी मैं एक्सपीरियंसेस शेयर करूंगा और मैं आप लोगों की हेल्प करने की कोशिश करूंगा कि आप किस तरीके से इस डेडली डिजीज़ में से कह सकता हूँ, इस डेडली बीमारी से बाहर आ सकते हैं। तो गाइज़, आगे इस वीडियो में आज बहुत इंपॉर्टेंट कुछ खास बातें शेयर करने वाला हूँ। तो आप लोग से एक्सपेक्ट यही करता हूँ बस कि इस वीडियो को शेयर करें, काइंडली प्लीज़ शेयर करें, ख़ास करके फेसबुक पे और whatever the profiles that you are using, because guys सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो मैंने नोटिस की है अपने एएस के भाइयों के बीच में, अपने एएस के पेशेंट्स के बीच में, कि हम लोग इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करना चाहते और which leads to you know मैं ऐसा कह सकता हूँ कि हम लोग के पास इंफॉर्मेशन नहीं होने की वजह से हम लोग गलत ट्रीटमेंट की तरफ चले जाते हैं, हम लोग किसी भी डॉक्टर के पास चले जाते हैं, हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं होता है। सो ये एक बहुत बड़ी परेशानी की चीज़ होती है। अगर इस वीडियो में आगे बढ़ो उससे पहले मैं आपको बोलूँ कि थोड़ा सेटअप अच्छा नहीं है और I don't know कि कहाँ से काफ़ी ज़्यादा इंसेक्ट्स आ रहे हैं, तो थोड़ी आपको प्रॉब्लम हो सकती है, तो काइंडली उसमें एडजस्ट करें because मुझे ज़्यादा वक्त मिल नहीं पाता है कि मैं वीडियोस बनाऊं और इसलिए जितना भी वक्त मुझे मिलता है मैं चाहता हूं कि आप लोगों के बीच में कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर कर पाऊं। तो गाइज़ चलिए बात करते हैं सबसे पहले डाइट प्लान की। जैसा कि मेरे पिछले वीडियोज़ पे भी काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स हैं, आप सोच रहे होंगे पिछला कौन सा वीडियो, तो आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। एक मेडिकल करके मैंने प्लेलिस्ट बनाया हुआ है अपने चैनल पर, वहाँ पर आपको वीडियोज़ एकदम सीरीज़ में मिलेंगी और आपको इसी वीडियो के, आप मेरे चैनल के प्रीवियस वीडियो को चेक करिए, मैं पिछले दो तीन दिनों से इन्हीं टॉपिक्स के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ। गाइज़ मैं कोशिश तो बहुत ही कर रहा हूँ कि मैं मॉर्निंग आपको आठ बजे वीडियो दे पाऊँ, लेकिन अपने बिजी स्केड्यूल के वजह से मैं टाइम नहीं निकाल पा रहा हूँ। तो गाइज़ चलिए बात करते हैं और आपको बताते हैं कि आ, क्या डाइट प्लान आपका होना चाहिए। गाइज़ जो मैंने इनिशियली करीब आठ महीने जो डाइट प्लान फॉलो किया था वो बहुत स्ट्रिक्ट डाइट प्लान था और मैंने जैसा आपको पहले वीडियो में भी बताया था कि मैंने वीगन डाइट फॉलो किया था। अगर उसके बारे में थोड़ा डिटेल में और आपको जानना है तो प्लीज़ जाइए और मेरे प्रीवियस फर्स्ट वीडियो को देखिए, पार्ट वन जो था उसे जा कर के देखिए। तो गाइज़ अब बात करता हूँ कि क्या डाइट होनी चाहिए। देखिए गाइज़ डाइट में थोड़े चेंजेस होंगे और सबकी बॉडी के अकॉर्डिंगली चेंजेस होती हैं और वो आपको थोड़ा सा फिगर आउट करना होगा। मैं उसमें हेल्प आपकी ज़रूर करने वाला हूँ और सारे डाइट प्लान्स मैं एक बार में तो नहीं बताऊंगा, मैं बहुत सारी चीज़ें धीरे धीरे करके शेयर करूंगा। तो सबसे पहले गाइज़ आपको क्या करना है कि पहली जो सबसे बड़ी कोशिश आपको ये करनी है कि आपको अर्ली मॉर्निंग जगना है। अर्ली मॉर्निंग कहने का मतलब है बिफोर सनराइज़। वैसे भी हम लोग पेन में सो नहीं पाते हैं तो मॉर्निंग उठना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो अर्ली मॉर्निंग आप उठेंगे, फ्रेश हो जाने के बाद अपना आप, और ख़ास इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान रखनी, उठने के बाद आपको पानी ज़रूर पीना है, राइट। तो पानी बहुत पीना है, ज़रूर पीना है। इसके पीछे के बहुत सारे साइंटिफिक रीजंस भी है, बाद में बात करेंगे कुछ अगले वीडियोस के ऊपर मैं एक्सप्लेन करूंगा कि व्हाट इज़ द बेनिफिट अगर आप AS as a AS patient खाली पेट पानी पीते हैं तो। तो गाइस सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ कि मॉर्निंग उठना है, पानी पीना है, पानी गुनगुना से थोड़ा ज़्यादा गर्म होना चाहिए और बिना कूला किए पानी पीना है। आई मीन्स कि हम लोग जनरली उठते हैं तो बहुत लोग की आदत होती है कि हम पहले पानी लेते हैं और हम लोग उसको कूला करके पानी बाहर फेंक देते हैं। वो काम नहीं करना है आपको, सीधे पानी पीना ही है। I know कि थोड़ी सी अजीब चीज़ें लगेंगी आपको, शुरुआत में थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा क्योंकि आदत नहीं होती, मॉर्निंग उठते हैं मुंह थोड़ा गंदा सा फील होता है और हम चाहते हैं कि पहले ब्रश करें या कम कम से कम पानी से कूला तो करें तब जाके पानी पिए। लेकिन आपको पानी पीना है और अच्छा खासा पीना है कि जब तक आपको ऐसा फील ना हो कि पेट आपका भर सा गया है, राइट। उसके बाद आराम से आप अपने जो नॉर्मल एक्टिविटीज़ है वो करेंगे। गाइस ध्यान ये रखिए कि अगर पॉसिबल है, अगर आप ये कर सकते हैं तो आप काइंडली टूथपेस्ट का यूज़ करना बंद कर दें। टूथपेस्ट का यूज़ करना बंद कर दें। अगर आप मिसवाक यानी दातुन जिसे हम लोग कहते हैं, दातुन यूज़ कर सकते हैं, पॉसिबल है तो दातुन का यूज़ करें और बदल बदल के यूज़ करें। जैसे कि अगर आज अगर आप यूज़ अगर आप गांव वाले हैं तो, तो आपके लिए बहुत ही कमाल की चीज़ है, आप तो बहुत आराम से बहुत जल्दी रिकवर करेंगे। तो अगर नहीं भी है तो नीम का दातुन अगर कहीं से अरेंज कर सकते हैं तो ले आए, आप उसका इस्तेमाल करें। गाइज़ देखिए, आप जैसे मैंने नीम का नाम लिया तो मुझे कुछ चीज़ें याद आने लगी कि मैं कुछ आगे आने वीडियो आगे आने वाले वीडियोज़ में कुछ कमाल की चीज़ें बताने वाला हूँ। तो फिर से प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को लाइक तो करे ही करे, क्योंकि आप जितना लाइक करते हैं और वीडियो में जितने कमेंट्स आपके क्वेश्चंस होते हैं तो वीडियोज़ को जो है वो एल्गोरिदम है यूट्यूब का कि इसे वीडियो इस वीडियो को सजेस्टिव वीडियो में डाला जाता है। अगर कोई हमारे जैसे भाई जो पेशेंट्स हैं इसके बारे में अगर सर्च करते हैं तो उनको मिलता है। और गाइस जैसा कि मैं बार बार कह रहा हूँ कि आप यूट्यूब खंगाल सकते हैं, आपने खंगाल भी लिया होगा, कहीं भी राइट इन्फॉर्मेशन तो आपको नहीं मिलने वाली। शायद इक्के दुक्के ऐसे चैनल ही हैं जहां पर आपको राइट इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। और अगर ख़ास करके कोई नया पेशेंट आता है यूट्यूब पे अगर वीडियो सर्च करता है या गूगल पे वीडियो सर्च सर्च करता है, निराशा के अलावा उसके हाथ कुछ नहीं लगती, वो अपनी ज़िंदगी से हार जाता है, जो आपके साथ भी हुआ होगा और मेरे साथ भी हुआ था। तो चलिए गाइज बात करते हैं कि डाइट प्लान में जो सबसे पहले मैंने बात करी कि मॉर्निंग खाली पेट उठ के पानी ज़रूर पीना है और बहुत अच्छे से पीना है। शुरुआत में दिक्कत होगी लेकिन आदत बनानी है हमें और वो करना ही करना है, राइट। उसके बाद आपने गाइज, क्योंकि पेन में हम वैसे ही होते हैं, हमें भूख ज़्यादा होती नहीं है, तो हमें कोशिश करना है कि खाने को जितना ज़्यादा डिले कर सकें, यानी कि कोशिश करेंगे कि 11 बजे 12 बजे तक लेके जाएं खाने को, और भूख हो रही है तो आपको 12 से 1 बजे के बीच में गाइस सिर्फ फ्रूट डाइट लेना है। बहुत लोग कॉन्ट्राडिक्टरी है ये चीज़ें, बहुत लोग कहते हैं कि मॉर्निंग में आ, क्योंकि फ्रूट्स में एसिड्स होते हैं, ऐसे बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एसिड्स होते हैं, तो अगर आप वो लेते हैं तो आपको प्रॉब्लम करता है। लेकिन गाइज ये एक, आ, आ, मैं ये कहूँ कि रॉ डाइट जो होता है वो अल्कलाइन डाइट की तरफ आता है, और आप जानते होंगे शायद कि अल्कलाइन डाइट का क्या बेनिफिट है। सो गाइज़ आपको बारह बजे तक मैं जितना ज़्यादा आपको कोशिश हो सके आप फ्रूट पे रहिए, यानी कि बारह बजे तक करीब आपको फ्रूट लेना। और फ्रूट में आपको सिर्फ आ, कुछ चीज़ें मैं बता देता हूँ, आगे मैं और भी शेयर करूँगा आपको। आ, अमरूद नहीं लेना, मैं सारे के नाम लिखते जाता हूँ, काइंडली आप चेक कर लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा। आपको अमरूद नहीं खाना है, आ, आपको गन्ने के जूस को अवॉइड कीजिएगा इनिशियली। आपको अमरूद, गन्ने का जूस, शकरकंद जिसे कहते हैं स्वीट पोटैटो, और एक मिश्री कंद भी होता है जो वाइट सा होता है, वो भी आपको नहीं खाना है। और फ्रूट में इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो शायद ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप नहीं खा सकते। अमरूद प्लीज़ मत खाइएगा, उसे अवॉइड कीजिएगा। गुआवा जिसे हम लोग कहते हैं, बहुत जगह उसे जाम फल कहते हैं हमारे महाराष्ट्र वगैरह में, तो वो आपने नहीं खाना है। गन्ने का जूस अवॉइड करना है, गन्ने से अवॉइड करना है आपको। उसके अलावा आप मोर और लेस सब चीज़ें खा ही सकते हैं। अगर मेरे माइंड में कुछ और चीज़ें आती हैं तो नेक्स्ट टाइम मैं उसको ज़रूर लिस्ट करूँगा, लेकिन ये अमरूद तो आपको बिल्कुल नहीं खाना है, ठीक है। सो ये चीज़ें हो गई। आप फ्रूट उसके अलावा सब कुछ खा सकते हैं और जूसी चीज़ें बहुत ज़्यादा लीजिएगा। गाइस एक कमाल की चीज़ बताता हूँ, इसको नोट डाउन कर लीजिए, दिमाग में डाल लीजिए। इसलिए मैं कहता हूँ बार बार कि वीडियो पूरा देखना है, क्योंकि मुझे पता नहीं कि मैं खुद कहाँ क्या इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करने वाला हूँ। गाइस जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके मौसमी का जूस पीना है, लेकिन उसमें चीनी नहीं होना चाहिए। यानी मार्केट का मौसमी का जूस नहीं पीना, क्योंकि मार्केट के मौसमी के जूस में सिर्फ आपको 20 टू 30 परसेंट मौसमी होता है, बाकी जो चीज़ें होती हैं वो आइस का वाटर या नॉर्मल वाटर और शुगर होता है, जो आपको नहीं लेना है। थोड़ा सा आपको कड़वा लगेगा, लेकिन आपको वही पीना है। कैसे एक मौसमी का हेल्दी और टेस्टी जूस बना सकते हैं वो मैं बाद के किसी वीडियो में बना के दिखाऊंगा आपको कि कैसे आपके जूस कड़वा नहीं होगा और आप कैसे उसको पियेंगे। तो जितना ज़्यादा हो सके उसको पीजिए, मोस्ट फ्रिक्वेंटली जितना ज़्यादा पी सकते हैं उतना पीजिए, कोई रोक नहीं है। बहुत लोग मना करेंगे मौसमी ठंडा होता है नहीं पीना चाहिए, लेकिन आप पी के तो देखिए और उसके बाद आप मुझे बताइए तीन दिन चार दिन पीने के बाद कि आपको कैसा लगा। मैं आपको दावा करता हूं कि अगर आपको बहुत ही ज़्यादा पेन है और अगर आप इनिशियल फेज़ में हैं, मैं गारंटी देता हूं कि आप कुछ मत कीजिए, आप मौसमी के जूस दिन भर में छः से सात ग्लास पीजिए। जब भूख सा फील हो आप मौसमी का जूस पीजिए, फ्रूट खाइए और उसके बाद आप मुझे चौथे दिन इस वीडियो पे आके कमेंट कीजिए कि आपको कैसा पेन फील हो रहा है। अब अगर 50 परसेंट पेन आपका रिड्यूस नहीं हुआ तो आप मुझे कहिएगा। तो आपको फ्रूट लेना है बारह एक से एक बजे के डाइट तक में। उसके बाद आपको अखरोट अपने खाने में लेके आना, यानी कि जब दोपहर में आप कुछ हल्का सा डाइट ले सकते हैं। वेजिटेबल जितना कम से कम पका हो, वेजिटेबल में आलू अवॉइड कर दीजिए, सारे स्टार्ची फूड अवॉइड कर दीजिए। क्या स्टार्ची फूड है मैं उसके भी लिस्ट आपको कमिंग वीडियोस में दूंगा। फ़िलहाल मैं अभी वो लिस्ट नहीं मैंने बनाया है, तो मैं आपको कंप्लीट लिस्ट दूंगा कि कौन कौन से वेजिटेबल्स आपको अवॉइड करने होंगे इनिशियली। बहुत ज़्यादा कुछ नहीं, आप बिल्कुल ये दिमाग में मत लाए कि ये बंदा ये मना कर रहा है वो मना कर रहा है। बहुत ही लिमिटेड चीज़ें हैं जो आप ऑब्वियसली नहीं खाते हैं, बस उन्हीं चीज़ों को मना करना है। सब्जियों में गाइज प्लीज़ ब्रिंजल, बैंगन खाना बंद कर दें अभी से।
बैंगन बिल्कुल नहीं खाना है, बीन्स नहीं खाने हैं, और जिसे हम लोग कहते हैं सीम, और I don't know कि वो वेजिटेबल क्या है, मैं पिक्चर आपको अटैच कर देता हूँ। ये पिक्चर की जो वेजिटेबल है वो आपने नहीं खाना। पालक अवॉइड करना है, पालक नहीं खाना है। चने का दाल नहीं खाना है। आप मसूर का दाल खाएं जो रेड रेड होता है वो आप खा सकते हैं। मूंग का दाल आप खा सकते हैं। दाल में बस यही दो दाल खाएंगे, बाकी आप कोई भी दाल नहीं खाएंगे। अब चलिएगा इस डाइट की मैंने बात तो ऑलमोस्ट कर ही दी। हम्म, मॉर्निंग फ्रूट्स लेना है। आफ्टरनून में आप रोटी में आप वीट की रोटी प्लीज़ अवॉइड कर दें। अगर आप पैकेट का आटा खाते हैं, आप शहर में हैं, तो मेरी प्लीज़ सजेशन मान ले कि आप पतंजलि का आटा लेके आएंगे। उसके अलावा कोई भी आटा आप नहीं खाएंगे। अगर आप अपना आटा पिसवा सकते हैं, यानी अपने आप गेहूं पिसवा सकते हैं, तो आप प्लीज़ उसका यूज़ करें। और विथ थोड़ा मोटा दरदरा पिसवाएं, जिसमें कि चोकर, जिसे हम लोग ब्रांड कहते हैं या बांड कहते हैं, I didn't remember the spelling, तो जो है उसको आपको, यानी जिसे चोकर कहा जाता है, उसके सहित खाना है, उसको हटाना नहीं है। और अगर आप शहर में हैं तो पतंजलि का आटा खाएं, कोई आशीर्वाद का आटा नहीं, कोई पिल्सबरी का आटा नहीं, कोई भी दूसरा ब्रांड आप नहीं यूज़ करें, क्योंकि मैंने सब यूज़ किया हुआ है, तो आप वो यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ पतंजलि का आटा लाएँ। बहुत ही कमाल की चीज़ है, आप खा के देखें उसे। और पॉसिबल है तो आप प्लीज़ ज्वारी या रागी का आटा यूज़ करें। रागी का आटा बहुत ही कमाल बेनिफिट करने वाला है आपके लिए। तो रागी का आटा, लाइट वेजिटेबल्स खाएं। आफ्टरनून में आपको अगर भूख लगती है, स्नैक्स खाने का इरादा है, तो आप अखरोट खाएं, प्लीज़ अखरोट खाएं। उसके पीछे का बहुत बड़ा साइंटिफिक रीज़न है जो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्यों मैं अखरोट खाने की बात कह रहा हूँ। बहुत ही कंपलसरी है गाइज, प्लीज़ थोड़ी महंगी ज़रूर होगी लेकिन उसको अपने डाइट में इंक्लूड करें, आपके हेल्थ से ज़्यादा महंगा नहीं है। इवनिंग की डाइट आप सात से आठ बजे के बीच में ख़त्म कर देंगे, उसके बाद आप खाना नहीं लेके जाएंगे। तो सात से आठ बजे के बीच में अगेन वही लाइट सा वेजिटेबल और वही रोटी आप दो तीन खाएं और आराम से सो जाएं। दूध कंपलसरी है। अगर गांव में आप रहते हैं और अगर बकरी का दूध, गोट मिल्क अगर आपको मिलता है, that is awesome for you, और उसको ज़रूर पिए। बहुत लोग कॉन्ट्राडिक्टरी होंगे मेरे से कि मैं दूध नहीं पीऊँगा, दूध से ये होता है वो होता है। उसके लिए डेडिकेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ कि दूध पीने का क्या फ़ायदा है, और completely on the basis of ayurvedic treatment, Ayurveda क्या कहता है मिल्क और arthritis के बारे में, उसके ऊपर प्रूफ के साथ वीडियो बनाऊँगा। सो, मिल्क लेना कंपलसरी है। रात में आप दूध पिएंगे, दूध में कोई भी एक्सटर्नल चीज़ें आप यूज़ नहीं करेंगे, ना ही आप कोई you know Cadbury का बॉर्नवीटा ये वो आपको यूज़ नहीं करना है। मिल्क आप पिएंगे, मिल्क में अगर आपकी इच्छा है तो थोड़ी सी हल्दी डाल सकते हैं, लेकिन मार्केट की हल्दी नहीं। अगर खुद का हल्दी, अगर आपके सबके घर में आज के वक्त में मिक्सर है, आप हल्दी ड्राई करके खुद की हल्दी पीस लें और उसको थोड़ा सा दो चुटकी डाल करके पी लें।
दूध कंपलसरी है, 110% कंपलसरी है, दूध पीना ही होगा। उसके बाद आप आराम से 9 बजे तक सो जाए। कोशिश करनी है कि एवरी डे अपने बॉडी में ऑयल से मालिश करनी है। अगले वीडियो में आ, मैं कुछ पेन ऑयल के बारे में वीडियोस बनाऊंगा। हालांकि कोई ये स्पॉन्सर वीडियो नहीं होने वाला है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि कुछ पेन ऑयल्स कुछ ब्रांड्स के मेरे पास आए हुए हैं और इसके लिए मैं इसके ऊपर वीडियो बनाने वाला हूँ। आपके लिए आ, मैं कुछ टिप्स भी दूंगा कि अगर आप चाहें तो वो ऑयल अपने घर पे भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप कुछ ब्रांड्स की लेना चाहें तो वो भी आप ले सकते हैं। तो मोर और लेस गाइज इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में मैं कुछ इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ। कुछ घरेलू चीज़ें हैं जो मैंने खुद ट्राई किए थे ओवर द टाइम और बहुत ही कारगर रही थी मेरे ऊपर, और not just on me, there are seven eight peoples जो मेरे कांटेक्ट में हैं और जिनके साथ भी मैंने ये टिप्स शेयर किया था और बहुत ही कमाल का रिजल्ट रहा था उनके साथ भी। तो आगे वीडियो पे ज़रूर बने रहिएगा। अगेन मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि टेलीग्राम का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, उस चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर ले। अगर कुछ भी इन्फॉर्मेशन आप चाहते हैं तो डायरेक्टली वहाँ पे इंस्टेंटली मिल पाएगा। प्लीज़ वीडियो को जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके शेयर कीजिएगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि राइट इन्फॉर्मेशन मैक्सिमम फ्रेंड्स तक पहुँचे ताकि उनकी ट्रीटमेंट में कोई गलती ना हो, क्योंकि इस केस में अगर arthritis के केस में ट्रीटमेंट गलत होता है तो गाइज लाइफ स्पॉइल हो जाती है। तो गाइज मिलेंगे कुछ नए वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye, जय।